हमिर्पर में NSUI ने हिमाचल प्रदेश चेन बोर्ट में जाकर TZT कमिशन की प्रिक्षाओं को आगे बढ़ाने हैं तो ग्यापन प्रत्र सोंपा है ग्यापन में मांग की गई है कि बोर्ट द्वारा जेवेटी के टेट प्रिक्षा को पहले ही आगे बढ़ा दिया गया था प्रतिनीदी मंडल ने आयो के करमचारी पर अभधर बिवहार करने के आरोप भी लगाए हैं जिला ध्यक्ष टोनी ठाको ने आरोप लगाया कि बोर्ट का प्रशासन पहले उनके प्रतिनीदी मंडल को गेट पर ही रोक कर रखा और आगे जाने पर धमकाने भी लगा घंटो इंतजार के बाद बोर्ट की तरफ से एक अधिकारी आया तो वो भी बहस करने पर उतारू हो गया टोनी ठाको ने कहा कि खुद तो प्रशासन महामारी से डर रहा है पर युबाओं के पेपर करवाना चाह रहा है उन्होंने कहा कि ये सब संसान जंतक की सेवा के लिए है पर इजी टी आर्ट्स नॉन मेडिकल और मेडिकल के एकजाम जो थे वो 9 अगस्त और 16 अगस्त को रखे गे थे हम लोग यहां पर अपना एक मांग पत्र लेकर जो है वो आयों के समक्षाय थे कि उनको पॉस्टपॉन की जाए ड्यूरिंग इस करोना एपिडेमिक लेकिन सबसे पहले तो जो यहां का परशाष्टन है उसका इतना जो है वो जो आम पबलिक के प्रती और लोगों के प्रती इतना जो रूड जिसे एरोगेंट रविया देखने को मिला कि यहां पर हम करीब करीब दो घंटे से यहां पर खड़े हैं कोई हमारा जो है वो मेमोरेंडम लिए से वां देख रहें देखे खुड तो यहां पर प्रशाशन बिख करने से घंट करने के लिए और फशार तेर प्रति देने के लिए जो बच्चे एक्जाम देंगे उनकी संक्या हजारों में है तो उनको एक्जाम देने के लिए बोड़ रहे हैं और खुद डर रहे हैं तो इस पूरे महाल में कहीं न कहीं जो हम आम छातर हैं या कोई और है वो खुद को असाज मसूस कर रहा है ये प्रशाशन का बहुत ही जो है कि वो हम पर बहुत बड़ा ऐसान कर रहे हैं और जब हम उनको बोलते हैं कि हमें जो है वो आप कोई प्रूफ दें कि हमारा जो रिजिस्टेशन नंबर दें तो उसके बाद हमें लास्ट में मिलता है तो हम उमीद करते हैं कि यह जो है वो टीजिटी आर्ट्स नॉन मैड मेडिकल के जो कमिशन का एकजाम है वो जरूर पॉस्ट पॉन होगा जैहिंति रंगा सलाम